हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आप में से काफ़ी सारे बच्चों ने नई शिक्षा नीति के बारे में सुना होगा कि अगले सत्र से नई शिक्षा नीति पूरे भारत देश में लागू होने वाला है। इसी के रिगार्डिंग आज का न्यूज है। तो चलिए हम लोग न्यूज को पढ़ते हैं। इस न्यूज में बेसिकली आपको देखने को मिलेगा कि नई शिक्षा नीति के तहत नई नई पुस्तकें आएंगी और पुस्तकें बदली जाएगी, कुछ चैप्टर्स को हटाया जाएगा। इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, क्लास टेंथ क्लास नाइन्थ में कौन कौन से चैप्टर हटाया जाएगा मैंने ऑलरेडी बता दिया है आप लोगों को। तो new education policy में जो पुस्तकें आएगी वो थोड़ा सा अलग रहेगा। कुछ बच्चे अभी कुछ दिन पहले कमेंट कर रहे थे, पूछ भी रहे थे कि नई शिक्षा नीति में कुछ चैप्टर हटा दिया गया है तो उसको इस बार पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। तो देखिए, इस बार आ, उस हटाए गए चैप्टर से प्रश्न नहीं आएंगे, ऐसा कुछ भी नोटिस नहीं आया है। तो इसीलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अभी फ़िलहाल पूरा बुक पढ़िए, पूरा बुक पढ़िए ताकि कोई दिक्कत ना हो। आगे देखिए, न्यूज़ को हम लोग पढ़ते हैं। नई शिक्षा नीति के अनुरूप बदलेंगी पाठ्य पुस्तकें, पूरा पुस्तक चेंज हो जाएगा, चैप्टर चेंज हो जाएगा, कंटेंट थोड़ा बहुत चेंज किया जाएगा, सब कुछ बदलने वाला है, लेकिन नए सत्र से अगले साल। आगे देखिए, झारखंड में 2024 से नई शिक्षा नीति के अनुरूप स्कूली बच्चों का पाठ्य पुस्तकें दी जाएगी। 2024 से नई शिक्षा नीति लागू हो रही है और 2024 में ही नया किताब मिलेगा। नया मीन्स बिल्कुल बदला हुआ, चैप्टर बदला हुआ मिलेगा, उसके अंदर लिखा हुआ फोटो पिक्चर सब कुछ बदला हुआ मिलेगा आप लोगों को। आगे देखिए, इसके लिए शिक्षा सचिव ने तैयारी करने का निर्देश दिया है। शिक्षा सचिव ने आदेश दे दिया है, निर्देश दे दिया है कि तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि समय बहुत ही कम है अभी और पुस्तकें काफ़ी ज़्यादा छपाई होना है। देखिए, उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति में जिस प्रकार वर्गों को बांटा गया है उसी के अनुरूप तैयारी करें। पुस्तक के कंटेंट भी उसी अनुसार तैयार होंगे। कंटेंट यानी कि चैप्टर के बीच में जो वर्ड्स, पिक्चर, जो कंटेंट रहता है वो सबको थोड़ा सा चेंज किया जाएगा, कुछ चैप्टर्स को हटाया जाएगा, कुछ नया टॉपिक भी ऐड किया जा सकता है। आगे देखिए, उन्होंने आरटीई का पालन सभी निजी स्कूलों को सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। साथ ही जो इसका पालन नहीं करते हैं उन्हें बंद करने को कहा। तो यही है आज का नया नया अपडेट कि नई शिक्षा नीति में पूरा किताब कॉपी सब कुछ चेंज हो जाने वाला है। कुछ चैप्टर हटेंगे, कुछ नए चैप्टर ऐड किए जाएंगे, कंटेंट बदले जाएंगे, सब कुछ बदलने वाला है, लेकिन एक साल बाद। और क्लास टेंथ का जो बोर्ड होता है, tenth board, twelve board, twelve board तो रहेगा, टेंथ बोर्ड को हटा दिया जाएगा। बस नॉर्मल सा एग्ज़ाम होगा जैसे एट नाइन में होता है। इस पर भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं बारीकी से आप लोगों को बताऊंगा। आप लोगों का सेमेस्टर सिस्टम शुरू हो जाएगा अगले साल से, अगले सत्र से, तो उस पर भी एक अलग से मैं वीडियो बना दूंगा किसी दिन। आज के लिए इतना ही। तो कितने लोग नई शिक्षा नीति के लिए एक्साइटेड हैं कमेंट करके बताइएगा, और कितने लोग नई शिक्षा नीति के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। किनको किनको नई शिक्षा नीति पसंद है या नापसंद है, आप कमेंट करके अपनी राय नीचे ज़रूर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching video. Have a good day.